इन दिनों रियलिटी शो बिग बॉस 17 किसी न किसी वजह से सुर्खियों में बना रहता है। घर के अंदर ankitalokhande स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट भले ही नजर आती है, लेकिन वो अपने बयानों के जरिए चर्चाओं में बनी रहती है। अंकिता कई बार घर वालों के सामने अपने दिवंगत एक्स बॉयफ्रेंड sushantsinghrajput के बारे में शॉकिंग खुलासे करती दिखाई दे जाती है। हाल ही में एक बार फिर से अंकिता ने कुछ ऐसा ही कारनामा किया है। अंकिता ने फिल्मों में सुशांत के इंटीमेट सीन को लेकर बात की है। यही नहीं, उन्होंने वो किस्सा भी बताया है जब वे सब देखकर रो पड़ी थी। ankitalokhande ने बताया था कि सुशांत ने अपनी फिल्म अंकिता को दिखाने के लिए पूरा थिएटर बुक किया था। उन्होंने सुशांत की दो फिल्में पीके और शुद्ध देसी रोमांस ऐसे ही थिएटर में अकेले देखी थी। इन फिल्मों में एक्ट्रेस के साथ सुशांत के इंटीमेट सीन को देखकर अंकिता बुरी तरह रो पड़ी थी। अंकिता ने वायरल हो रहे वीडियो में कहा कि पीके में किसिंग सीन देखकर उन्हें चक्कर आ गए थे और इसके बाद शुद्ध देसी रोमांस में तो उनकी हालत खराब हो गई। अंकिता बताती है कि वो घर जाकर बहुत रोई थी और सुशांत भी उनके साथ रोए थे। अंकिता बताती है कि सुशांत ने उनसे प्रॉमिस किया था कि फिर कभी ऐसे सीन्स नहीं करेंगे। इसके बाद अंकिता फिल्मों में अपने बोल्ड सीन पर पति विक्की जैन का रिएक्शन बताती है। वो कहती हैं कि विक्की तो देख ही नहीं पाता है, वो कहता है हटाओ इसे। अंकिता का ये खुलासा सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वो इससे पहले भी सुशांत के साथ ब्रेकअप की कहानी भी शो पर सुना चुकी है। शो पर अंकिता जब भी सुशांत के बारे में बात करती है तो लोग उन पर लाइमलाइट के लिए इस तरह की बातें करने का आरोप लगाते हैं। एक बार फिर से बताते चले कि इन दिनों रियलिटी शो बिग बॉस 17 किसी न किसी वजह से सुर्खियों में बना रहता है। घर के अंदर ankitalokhande स्ट्रॉन्ग कंटेस्टेंट भले ही नजर नहीं आती है, लेकिन वह अपने बयानों के जरिए चर्चाओं में बनी रहती है। अंकिता कई बार घर वालों के सामने अपने दिवंगत एक्स बॉयफ्रेंड sushantsinghrajput के बारे में शॉकिंग खुलासे करती दिखाई दे जाती है। हाल ही में एक बार फिर से अंकिता ने कुछ ऐसा ही कारनामा किया है। अंकिता ने फिल्मों में सुशांत के इंटीमेट सीन को लेकर बात की है। यही नहीं, उन्होंने वो किस्सा भी बताया जब ये सब देखकर रो पड़ी थी। ankitalokhande ने बताया था कि सुशांत ने अपनी फिल्म अंकिता को दिखाने के लिए पूरा थिएटर बुक किया था। उन्होंने सुशांत की दो फिल्में पीके और शुद्ध देसी रोमांस ऐसे ही थिएटर में अकेले देखी थी। इन फिल्मों में एक्ट्रेसेस के साथ सुशांत के इंटीमेट सीन को देखकर अंकिता बुरी तरह रो पड़ी थी। अंकिता ने वायरल हो रहे वीडियो में कहा कि पीके में किसिंग सीन देखकर उन्हें चक्कर आ गए थे और इसके बाद शुद्ध देसी रोमांस में तो उनकी हालत तो बहुत खराब हो गई।
अंकिता बताती हैं कि वो घर जाकर बहुत रोई थी और सुशांत भी उनके साथ रोए थे। वहीं अंकिता बताती है कि सुशांत ने उनसे प्रॉमिस किया था और फिर कभी ऐसे सीन्स नहीं करेंगे। इसके बाद अंकिता फिल्मों में अपने बोल्ड सीन पर पति विक्की जैन का रिएक्शन बताती हैं। वो कहती हैं कि विक्की तो देख ही नहीं पाता है, वो कहता है हटाओ इसे। वहीं अंकिता का ये खुलासा सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है। वो इससे पहले भी सुशांत के साथ ब्रेकअप की कहानी भी शो पर पूरा सुना चुकी है। शो पर अंकिता जब भी सुशांत के बारे में बात करती है तो लोग उन पर लाइमलाइट के लिए इस तरह की बातें करने का आरोप लगाते हैं।